Hello Everyone ! क्वीता हेलदी किचन ने आपका बहुत स्वागत है आज हम मटर की रएस्पी बनाइएंगे जो कि कुल्चे के साथ खाय जाते हैं और बहुत एक टेस्टी लगते हैं तो बिल्कुल सिंपल तरीके से और बिना ऐल के हम यह रैस्पी बनाइएंगे तो यह मैने मतर को रात बर भी गो दिया था यह दो कप मतर थे तो यह फूल गए है और तो हम इसको कूकर भी डालेंगे और इसमें हम थोड़ा सा दो पिंच के करीब हम खाने का सोड़ा डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालके हम बस यह अच्छी तरह भीग जाए बस हम जितने मतर हैं उतने ही पानी डालके हम इसको हमने इसको बिल्कुल सॉफ्ट करना है जैसे मैशी से हो जाए तो और सोड़ा हमने जरूर डालना इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा नहीं तो कोई बिलकुल ही कच्छा रह जाएगे और कोई BILKUL हो जाएगे तो इसने सोड़ा डालनेगे तो सारे इकॉल हो जएगे तो इसने हम इसको 2-3 मेसल लगाके आप इसको वाय बॉयल करेंगे कि दिखे अब हमने यह मटर उबार लिए अच्छी तरह और ठंडे कर लिए यह दिखिए पुरी तरह से गल गए है ऐसे हो जाने चाहिए बिल्कुल मैशी से कच्छे नहीं रहने चाहिए अब हम इसमें सबसे पहले प्याई डालेंगे यह प्याज को रफली चॉप कर लिया मैंने खूब सरा प्याई डालेंगे इसमें टिमाटर डालेंगे धनिया डालेंगे अरी मिर्च डालेंगे मिर्च अपने हिसाब से डाल सकते आप अगर बच्चों ने खाना है तो कम डालेंगे और अब हम डालेंगे यह केले हैं दो केले काटे हैं मैंने इसको बिल्कुर आखिर में काटें नहीं तो यह काले पड़ जाते हैं और अब हम नमक डालेंगे इसमें स्वातानुसार गरब मसाला लाल मिर्च थोड़ा से काला नमक चाट मसाला चाट मसाला थोड़ा चादा डालें धनिया पाउडर अगा चमच भूना जीरा पाउडर और यह इमली का पानी है यह डाल देंगे हम और अब हम इसमें थोड़ा सा निम्बू डाल देंगे देखिए कितने जटपर से हमारे मटर तयार हो गया है और यह बिल्कुल भी और ली नहीं है इसको खाकर आपको स्कूल कॉलेज की याद आजाएगी आप बिल्कुल ऐसे मटर बनाएं बिल्कुल सेम टू सेम तो आपको बिल्कुल बजार के खाने भूज जाएंगे आपको इसको अच्छे से मिलाना है अगर थोड़े मैश भी होजें तो और भी अच्छे लगेंगे बस कच्छे नहीं रहने चाहिए तो अच्छे नहीं लगेंगे बिल्कुल की और आप इसमें अगर स्प्राउट्स हैं आपके पास स्प्राउट्स भी डाल चकते हैं तो यह देखिए अब यह हमारे मटर तयार हो गया है अब हम इसको सर्व करेंगे तो यह मैंने यह तो यह मैं सेख लेती हूँ थोड़ा सा बटर लगा के तवे पे तो फिर हम सर्व करते हैं देखिए हमारे मटर कुल्चा बिल्कुल तयार है खाने को और आप भी प्लीज अभी बनाए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए सब्स्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ज्याद